ICC women's T twenty world cup 2024 का आगाज भारतीय टीम के लिए निराशाजनक रहा। जी हाँ गाइस, आप लोग जानते होंगे कि India women versus New Zealand women T twenty match में भारत को करारी हार मिली है। इंडिया को हार मिलने के बाद मायूस Harmanpreet Kaur खराब फील्डिंग पर जताई नाराजगी, जहां उन्हें अपने पहले ही मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ अट्ठावन रनों से हार का सामना करना पड़ा। इस हार ने टीम की कमजोरियों को उजागर किया, खासकर फील्डिंग में। भारतीय टीम ने पूरे मैच में कई कैच छोड़े, जिससे मैच में वापसी की उम्मीदें धूमिल हो गईं। बल्लेबाजी और गेंदबाजी में भी टीम अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन नहीं कर पाई। मैच के बाद भारतीय कप्तान Harmanpreet Kaur बेहद निराश नजर आईं। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि टीम ने मैदान पर कई गलतियां की, जिनका खामियाजा उन्हें हार के रूप में भुगतना पड़ा। हमने अपना सर्वश्रेष्ठ नहीं दिया, खासकर फील्डिंग में। कई महत्वपूर्ण मौकों पर कैच छूटने से मैच हमारे हाथ से निकल गया, हरमनप्रीत ने कहा। न्यूजीलैंड ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचों में रनों के हिसाब से भारत के खिलाफ अपनी सबसे बड़ी जीत दर्ज की है। भारतीय टीम को बल्लेबाजी, गेंदबाजी और फील्डिंग तीनों ही विभागों में पीछे छोड़ दिया। इस हार के बाद टीम को आत्मनिरीक्षण करने की जरूरत है, ताकि टूर्नामेंट के आगामी मुकाबलों में वे बेहतर प्रदर्शन कर सकें। मैच का स्कोर कार्ड कुछ इस प्रकार का रहा था। न्यूजीलैंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर सौ बासठ रनों पर चार विकेट गंवाई। सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज सोफी डिवाइन, जिन्होंने तैंतालीस गेंद पर पैंसठ रन बनाए थे। सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज ली ताहुहू थे, जिन्होंने बाईस रन देकर तीन विकेट चटकाए थे। वही बात करते हैं भारत की इवनिंग्स की। लक्ष्य का पीछा करते हुए भारत सिर्फ एक सौ चार रन ही बना पाई। ऐसे भारत अट्ठावन रनों से करारी हार मिली। लेकिन दोस्तों, शुरुआत भले खराब हो, लेकिन अंत तो अच्छा ही होगा।